बाजीगर एक्टर दलीप ताहिल को दो महीने की जेल, पाँच साल पुराने केस में मिली सजा। बॉलीवुड एक्टर दलीप ताहिल को लेकर बड़ी खबर आ रही है। एक्टर को पाँच साल पुराने ड्रंक ड्राइविंग केस में दो महीने की जेल की सजा सुनाई गई। बॉलीवुड एक्टर दलीप ताहिल के फैंस के लिए बुरी खबर है। एक्टर को पाँच साल पुराने ड्रिंक ड्राइविंग केस में दो महीने के लिए दो महीने की जेल की सजा सुनाई गई है। दलीप ताहिल को मुंबई में नशे में गाड़ी चलाने के मामले में शामिल होने के लिए दो महीने जेल की सजा सुनाई गई है। ये मामला साल 2018 का है और इसमें ही उन्हें सजा सुनाई गई। बता दें कि 2018 में ताहिल पर मुंबई के पॉश खार उपनगरीय इलाके में अपनी कार से एक ऑटो रिक्शे को टक्कर मारने का आरोप लगाया था, जिसके कारण एक महिला गंभीर रूप से घायल हो गई थी। ई टाइम्स की एक रिपोर्ट के अनुसार ताहिल को इस मामले में शहर की एक मजिस्ट्रेट अदालत ने एक डॉक्टर द्वारा उपलब्ध कराए गए सबूतों के आधार पर दोषी ठहराया था। डॉक्टर ने कहा था कि 2018 में घटना के समय एक्टर से शराब की स्मेल पाई गई थी। दलीप ताहिल बाजीगर, कयामत से कयामत तक, हम हैं राही प्यार के, बाजीगर, सोल्जर, गुलाम भाग मिल्खा भाग जैसी फिल्मों में काम कर चुके हैं। बाजीगर में उन्होंने शाहरुख खान के साथ काम किया था। दलीप ताहिल को 2017 तक अपने करियर जीवन के दौरान 100 से अधिक फिल्मों में काम किया है। बता दें कि उनकी पहली फिल्म अंकुर थी। दलीप सोशल मीडिया पर काफ़ी एक्टिव रहते हैं।